हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. आज दोस्तों 29 नवंबर 2021 दोस्तों सऊदी अरब की लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए दोस्तों बने रहिए मेरे वीडियो पे। दोस्तों उससे पहले दोस्तों आपसे गुजारिश है, अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए आए हैं दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को लाइक कर दिए, सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे कर दिए, जिससे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपनी अपडेट की तरफ। वहीं दोस्तों आज की पहली अपडेट दोस्तों सऊदी सऊदी में मात्र 24 नए मामले दर्ज किए गए, 28 मरीज ठीक हुए, स्वास्थ्य मंत्रालय ने दी जानकारी। वहीं दोस्तों दूसरी अपडेट, सऊदी में बाहर से आने वाले लोगों के लिए दोस्तों जारी किया गया दिशा निर्देश दोस्तों 2 साल की जेल और 2 लाख रियाल का जुर्माना। वहीं दोस्तों तीसरी अपडेट बता दें आपको, प्रतिबंधित देशों के प्रवासियों को डायरेक्ट प्रवेश की अनुमति के बाद सऊदी किंग ने वीज़ा एक्सटेंड का भी दिया आदेश। देख चलिए दोस्तों क्या है पूरी खबर आपको बताते हैं आसान भाषा में, तो बने रहिए मेरे वीडियो में मेरे साथ। वहीं दोस्तों सऊदी की पहली अपडेट के बारे में आपको बता दें, सऊदी स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना अपडेट देते हुए बताया है कि रविवार को कोरोना वायरस के 24 नए मामले दर्ज किए गए हैं, 48 मरीज ठीक हुए हैं और 2 की मृत्यु हुई है। मंत्रालय ने कहा है कि सभी को नियमों का पालन करना चाहिए, वरना सख्त सजा का प्रावधान है। वहीं दोस्तों आपको दूसरी अपडेट बताते चलें, आपको कोरोना वायरस से बचने के लिए दिए गए दिशा निर्देश का पालन उचित तरीके से करना अनिवार्य है। सऊदी अतिरिक्त मंत्रालय के, के सुरक्षा प्रवक्ता ने बताया कि बाहर से आने वाले लोगों को कोरोना वायरस से बचने के लिए दिए गए दिशा निर्देश का पालन उचित तरीके से करना होगा। इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन को लेकर नियमों का पालन जरूरी है। वहीं दोस्तों आपको बताते चले, इंस्टीट्यूशनल क्वारंटाइन को लेकर नियमों का उल्लंघन करने वालों को ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल जेल की सज़ा और 2 लाख रियाल का जुर्माना लगाया जा सकता है। वहीं आपसे बताते चलें कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने बताया कि इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट क्वारंटाइन नियमों का उल्लंघन करने वाले को ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल की जेल और 2 लाख रियाल का जुर्माना लगाया जा सकता है। बताया गया है कि अगर कोई दोबारा नियमों का उल्लंघन करता है तो सज़ा दोगुनी भी हो सकती है। वहीं दोस्तों आपको बताते चले आज की तीसरी अपडेट, सऊदी सरकार के द्वारा प्रतिबंधित देशों के प्रवासियों को दी गई सहूलियत उनकी परेशानियों की का परेशानियों को काफ़ी हद तक कम कर देगा। पहले सऊदी सरकार ने प्रतिबंधित देशों के प्रवासियों को डायरेक्ट प्रवेश की अनुमति दे दी है, लेकिन प्रवासी वीज़े की वैधता को लेकर परेशान थे। वहीं आपको बताते चले दोस्तों, अब वीज़ा की वैधता को लेकर भी नया अपडेट जारी हुआ है दोस्तों, लेकिन अब सऊदी ने अब वीज़े की वैधता को लेकर भी नया अपडेट जारी कर दिया है दोस्तों। वहीं बताते चले दोस्तों, जवाज़ात को वीज़ा का वैधता बढ़ाने का आदेश दे दिया गया है। इकतीस जनवरी 2022 तक बढ़ा दिया जाएगा इकामा विजिट वीज़ा और एग्जिट री एंट्री वीज़ा की वैधता। दोस्तों ये थी आज की कुछ लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों अगर मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दिए, सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे जरूर कर दिए, इससे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके।